अगर आप लोग को कौन कौन सी स्टेजिस फेस करने पड़ेंगे इसी टोपिक को आज हम लोग यहाँ पे डिसकस करेंगे तो फर्स्ट अब अगर आप लोग आईएटी मुंबई में एडिमिशन लेना चाते हैं पेशडी कोर्स में तो जो फर्स इस्टेप होगा जो आप लोगों को फेस करना है वो है कि आप लोगों को या तो CSIR नेट या फिर गेड एक्जाम में से कोई एक एक्जाम विद गुड CSIR नेट और गेड एक्जाम को क्रैक कर लिया है तो जो आप लोगों का नेक्स्ट स्टेप है वो यह है कि आप लोगों को कंफर्म करना है कि आप लोगों के पास में 4-year की डिगिरी है या आप लोगों के पास में जैसे सबोज देट BST पलस MST यानि बैचलर पलस मास्टर द लोगों को ने कोर्स किया है तो यू आर एलिजिबल और अगर आप लोगों कोई 4-year का कोर्स किया है लाइक भी टेक तब भी आप लोग एलिजिबल है आई-ई-टी-मूंबई में पी-चडी-एडिमिशन के लिए तो फ्रेंट से जो आई-ई-टी-मूंबई है वो वन यह म दो बार आप लोगों को चांस देता है अपलाई करने के लिए और अपनी जो आई-ई-टी-मूंबई की ओफिशियल साइट है वहाँ पे आप लोगों को पी-चडी-एडिमिशन के लिए एप्लिकेशन फॉर्म ओन-लाइन प्रोवाइड कराता है तो यह जो फॉर्म है पी- पर चैक करते रहें अगर आप लोगों को आई-ई-ई-टी एडिमिशन लेना है फिरंड से सबोन लोगों ने आई-ई-ई-ई-टी-मूंबई का ट्लिकेशन फॉर्म भी-फिल कर लिया है तो अगर आप लोगों का आप लोगों की ओर प्वलिपिल करते एडिमिशन है तो IIT Mumbai आप लोगों को call करता है और आप लोगों को एक PhD के लिए call letter आता है आपकी Gmail पर वो call letter ऐसा होता है यह मेरा call letter है वो call letter ऐसा होता है उस पर आप लोगों को ऐसा मिलेगा यानि call letter for PhD admission आप लोगों को call letter आएगा PhD admission के लिए तो friends ये call letter आप लोगों को gmail के थुरू IIT Mumbai बेज़ता है आप लोगों के पास में gmail के थुरू आता है तो अब आप लोगों को क्या करना है जैसे आप लोगों के पास में call letter आ गया है तो आप लोगों को IIT Mumbai में जाना पड़ेगा आप लोगों को मुंबई जाना पड़ेगा तो आप लोग मुंबई जैसे आप लोग पहुंच जाते हैं IIT मुंबई में आप लोग चले जाते हैं तो वहां पे आप लोगों का रिटेंट टेस्ट होगा और रिटेंट टेस्ट के बाद में आप लोगों का इंटरव्यू होग तो आप लोगों का एडमिशन हो जाता है IIT Mumbai वे तो फ्रेंड्स ये पूरा एक तरह से फुल्प प्रोसीजर है IIT Mumbai में PhD एडमिशन आप लोगों को कैसे लेना है इससे दिलेटिड तो फ्रेंड्स से अगर इस वीडियो से रिलेटिड आपका कोई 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 है तो फ्रेंड्स उसको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें मैं आपकी हर एक प्रोब्लम को सोल करनेशी कोसिस करूँगा और अगर आप लोग मेरे साथ में फ्यूचर में भी जुड़ा रहना हैं तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मैं आप लोगों को और भी अच्छी वीडियो ऐसी प्रोवाइड कराता रहूंगा थैंक्यू फ्रेंड्स